हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आबिद आप सभी का आपके अपने परिवार exampur परिवार में तहे दिल से स्वागत करता हूं। I hope सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे, स्वस्थ होंगे और सभी लोग तैयार होंगे कल त्योहार मनाने के लिए। तो आज छोटी दिवाली है, पटाखे धमाधम दग रहे हैं, आप लोग देख पा रहे हैं। तो हम भी आशा करते हैं कि सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे और संभाल के सब कुछ करेंगे। तो आज जैसे कि मिलना तो नहीं चाहिए था, लेकिन मैं कहा कि थोड़ा सा कम से कम आपके सामने कुछ नया लेके आता हूं। सर डाइस तो मैं पढ़ा रहा था, तो फाइनली मेरे दिमाग में आया कि आपके लिए सर कुछ नया, दिवाली पे आपके लिए क्या नया लेके आता हूं। तब फाइनली मैंने डिसाइड किया कि सर सीरीज लेके आते हैं, बहुत बेहतर तरीके से और बहुत खुश हो जाएंगे आप। हाँ याद रखिएगा, ये जो सीरीज है आपकी ना, ये जीरो लेवल से होगी सर। मतलब जिस तरीके से आप सीरीज में आप सोच सकते हैं, आज के बाद सीरीज आपको पढ़ने की कभी जरूरत नहीं पड़ेगी। मतलब इन the case की मैं कंप्लीट कर दूंगा फाइनली, तो आपको कब जरूरत नहीं पड़ेगी। आप कहेंगे सर कैसे, how how can possible? तो मैं आपसे बताऊं भैया कि मैं आपको सीरीज के टाइप बताऊंगा कि how many type of series, आपको यह बताऊंगा किस तरीके से बनती है, आप सोचते कैसे हो, हर एक बार में बताऊंगा, हर एक बारे में बताऊंगा। तो सभी बंधुओं को नमस्कार, जय हिंद। खाना वाना खा के, पूरी सब्जी खा के आप लोग तैयार होंगे, परफ्यूम वर्फ्यूम लगा के मेरी क्लास में जैसे आप आते हैं उसी तरीके से आ चुके होंगे। तो सभी लोगों का स्वागत, वंदन, अभिनंदन। Very good evening to all of you. सभी लोगों को नमस्कार, सभी लोगों को जय हिंद। एक बार जल्दी से सभी लोग वीडियो को जल्दी से लाइक मार देंगे और एक बार शेयर तो मारने को कहूंगा नहीं, नहीं तो आदमी कहेगा देखो आप पढ़ रहे हो मेरा त्योहार ना खराब करो, इसलिए शेयर मारने को नहीं कहूंगा, आपकी जो इच्छा वो करिए। देखिए सर, सीरीज में हम जब बात करना शुरू करेंगे तो सबसे पहले हम लोग वर्ग स्क्वायर की सीरीज की बात करना शुरू करेंगे। कहां से? हम लोग वर्ग की स्क्वायर की सीरीज की बात करेंगे। उसके बाद हम लोग किसकी बात करेंगे? घन की बात करेंगे। उसके बाद हम लोग किसकी करेंगे? जोड़ की बात करेंगे, फिर घटाव की बात करेंगे, फिर हम लोग क्या करेंगे? गुणा प्लस जोड़, मतलब ऐसे अलग अलग तरीके की सीरीज। फिर उसके बाद गुणा प्लस घटाव, गुणा प्लस माइनस घटाना, गुणा प्लस घटाव करेंगे। उसके बाद भाग की सीरीज, हर तरीके की सीरीज, जितने भी टाइप की सीरीज हो सकती है, नंबर ऑफ टाइप की सीरीज करेंगे। ज्यादा आपका समय नहीं लेंगे, कम ही देर पढ़ाएंगे, परेशान ना होइए। पच्चीस तीस क्वेश्चन करा देंगे, एकदम परेशान ना होइए, फील ना लीजिए। चलिए तो शुरुआत करते हैं। Question number one on your mobile screen, please tell me what is the correct answer. Please बताएं, कृपया बताएं कि चार सोलह छत्तीस चौसठ। आप कहेंगे क्या मास्टर साहब आप भी जबरदस्ती ऐसा क्वेश्चन लेके आए गए हैं, लेकिन भैया बंधु देखिए ये चार है, ये सोलह है, ये छत्तीस है, ये चौसठ है। तो आप कहेंगे सर ऐसा है थोड़ा टफ करो, अभी मैं कहूं पहला क्वेश्चन है, मैं आपसे कहा जीरो लेवल से शुरू करूंगा, तो देखो भैया ये स्क्वायर बेस्ड सीरीज है, ये वर्ग के आधार पर श्रृंखला है। वर्ग के आधार पर हम आपकी किसकी बात कर रहे हैं, वर्ग के आधार पर श्रृंखला की बात करते हैं, आधार पर श्रृंखला की बात करते हैं, वर्ग के आधार पर, on the basis of square, वर्ग के आधार पर श्रृंखला की बात करते हैं। तो पहले से पहले क्वेश्चन की हम लोग बात कर लेते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन आपका क्या है, आपको स्क्वायर याद होना चाहिए। हमारे गुरुजी कहा करते हैं कि एक स्वस्थ मस्तिष्क को कम से कम तीस तक का स्क्वायर याद होना चाहिए और कम से कम बीस तक का क्यूब। और आप लोगों के पास क्षमता, मैं रोज इस क्लास को इसमें आपसे कहता हूं। देखिए पहला क्या है, चार का स्क्वायर है, बहुत बढ़िया, सभी लोग सही जवाब दे रहे हैं, एकदम सही दे रहे हैं। पहले का दो का स्क्वायर है, दूसरा चार का स्क्वायर है, तीसरा आपका छह का स्क्वायर है और चौथा आपका आठ का स्क्वायर है, और अगला क्या हो जाएगा भैया, दो चार छह आठ तो दस, दस का स्क्वायर कितना हो जाता है बंधु, hundred. Hundred is a correct option, A is a correct option, A आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। हैप्पी। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। We are moving a next question. Next question is a very easy but a little tricky. तो जल्दी से बताएंगे, आसान क्वेश्चन है, बस थोड़ा सा ट्रिकी है, ट्रिकी है, आप ध्यान से देखिए क्या है, क्या लिखा हुआ है, पच्चीस तीस छत्तीस, पच्चीस तीस छत्तीस बयालीस उनचास, पच्चीस तीस छत्तीस बयालीस उनचास। अगर आप थोड़ा सा सोचे तो सोचे क्या, करे तो करे क्या सर, ध्यान से देखिए, इतना तो समझ में आ रहा है ना भैया, पांच का स्क्वायर पच्चीस होता है, पच्चीस होता है, और अगर पांच के स्क्वायर में बंधु पांच अगर आप जोड़ देंगे तो सर तीस हो जाएगा। मतलब क्या है ये, ये है आपका पांच का स्क्वायर, ये पांच के स्क्वायर में कितना किया गया पांच। ये सर है छह का स्क्वायर, ये छह के स्क्वायर में कितना गया किया गया छह। ये है सर सात का स्क्वायर, तो अगला कितना हो जाएगा सेवन के स्क्वायर में प्लस सेवन कर देंगे तो सात सता कितना हो गया उनचास प्लस सात, उनचास सात कितना होता है छप्पन, fifty six, fifty six is a correct option. खूबसूरत, बढ़िया बढ़िया। मैंने आपसे कहा था समय मिलेगा तो एक मूवी देखिएगा, आंखों देखी, उससे आपको थोड़ा सा चीजों को बहुत बेहतर होंगी। मैं हीरो का नाम मुझे नहीं याद है, लेकिन आंखों देखी देखिएगा, उसका आपको मतलब आपको लगेगा कि हाँ यार ये मूवी है। अगला क्वेश्चन सर आपके सामने है, दी गई श्रेणी में से कौन सी संख्या गलत है। मतलब इस तरीके से आपके यहां क्वेश्चन सर पूछे जाते हैं। आपसे पूछा जाएगा कि गलत पद कौन सा है, गलत कौन सा है, जल्दी से बताइए गलत कौन सा है। हर तरीके से आपके यहां क्वेश्चन आते हैं। आसान सा क्वेश्चन है सर, देखेंगे जवाब दे देंगे बहुत तेजी के साथ, बहुत तेजी के साथ आप जवाब दे सकते हैं। बहुत बड़ा टफ क्वेश्चन नहीं है, क्योंकि अभी हम, मैंने आपसे क्या कहा, सीरीज में आपको इस तरीके से पढ़ाऊंगा, हो सकता है मुझे दो दिन लग जाए सीरीज पढ़ाने में, लेकिन मैं इस तरीके से पढ़ाऊंगा कि आप खुद कहोगे कि ना सर आपने ऐसा कर दिया कि मेरा तैयार हो गया। देखो भैया यहां पर ये क्या है, छह का स्क्वायर है बंधु, ये क्या है सात का स्क्वायर है, ये क्या है सर दस का स्क्वायर है, ये क्या है सर बारह का स्क्वायर है, ये सोलह का स्क्वायर है, हाँ चौदह का स्क्वायर, सॉरी चौदह का स्क्वायर है, ये आपका क्या है सोलह का स्क्वायर है। देखें तो देखें क्या, करें तो करें क्या। यहां पर सर क्या होना चाहिए, सात का स्क्वायर की जगह आठ का स्क्वायर होना चाहिए था, यहां पर सर चौसठ होना चाहिए था, ये उनचास गलत आ गया, उनचास आपका गलत हो जाएगा, क्योंकि ये आपका सम संख्या के वर्ग की श्रृंखला है, ठीक है ना, इवन नंबर के स्क्वायर की सीरीज है, तो बेहतर खूबसूरत। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक बार जल्दी से सभी लोग लाइक कर देंगे वीडियो को, एक बार फटाफट सभी लोग लाइक कर लाइक कर देंगे, जल्दी से एक बार लाइक कर दीजिए और एक बार जल्दी से शेयर कर दीजिए। और क्वेश्चन नंबर चार का आंसर जल्दी से कमेंट करिए, बहुत तेजी के साथ कमेंट करिएगा। चार सोलह नौ बारह सोलह इक्कीस पांच तीस, आप ध्यान रखिएगा मैं आपका कमेंट देख रहा हूं। अब आप इस चीज को समझ लीजिए मैं कैसे देख रहा हूं, आप इसको समझ सकते हैं। तो आप बताइए चार सोलह नौ बारह इक्कीस पच्चीस तीस, आपको यह बताना है कौन सा गलत पद है। हर तरीके के सवाल आपके सामने है क्वेश्चन, कौन सा गलत पद है जल्दी से बताइएगा सर, क्या हो जाएगा बताइए, बहुत तेजी के साथ बताएंगे आराम से। चलिए देखते हैं, यहां पर देखिए सर ये दो का स्क्वायर हो गया, ये कितना हो गया दो का स्क्वायर प्लस दो चार, ये तीन का स्क्वायर हो गया, ये तीन का स्क्वायर प्लस तीन, ये चार का स्क्वायर हो गया, ये चार का स्क्वायर प्लस चार होना चाहिए, तो सोलह प्लस चार इक्वल टू कितना होना चाहिए था भैया बीस, और यहां पर इक्कीस लिखा है, इक्कीस is a wrong, इक्कीस आपका गलत हो जाएगा, इक्कीस आपका गलत हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ चलते हैं, ज्यादा मैं आपका समय नहीं लूंगा, तीस क्वेश्चन आज कर लेंगे, बाकी कर कर लेंगे, कम से कम तीस क्वेश्चन तो कर ही लीजिए, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन आपके सामने है, आपको बताना है what is next. Fifty one, sixty six, eighty three, one zero two, one two three and one four six, बताइए अगला क्या हो जाएगा, what is next, जल्दी से बताइएगा। अभी जब हम स्क्वायर और उस पर चल रहे हैं तो बहुत परेशान तो होने की बात है नहीं। अब आप सोचिए कि सर अभी तो सिर्फ स्क्वायर की ही आप बात कर रहे हैं तो स्क्वायर ही होगा। आप सोचेंगे तो सोचेंगे कैसे कि अरे इक्यावन तो उनचास के करीब है, ये तो चौसठ के करीब है, ये तो इक्यासी के करीब है, ये तो सौ के करीब है, ये तो एक सौ इक्कीस के करीब है, ये तो एक सौ चौवालीस के करीब है। मतलब क्या किया गया है, वर्ग प्लस क्या किया गया है, स्क्वायर प्लस सम किया गया है, वर्ग प्लस जोड़ की श्रृंखला है, वो भी कौन सा जोड़, नियत क्रम में जोड़, कांस्टेंट सम किया गया है। ध्यान से देखिए, सात का स्क्वायर कितना होता है बंधु, उनचास होता है, उनचास प्लस दो बराबर इक्यावन। चार का स्क्वायर कितना होता है उतना, आठ का square sixty four, sixty plus four plus two sixty six, उसके बाद इक्यासी प्लस दो तिरासी, सौ प्लस दो एक सौ दो, एक सौ इक्कीस प्लस दो एक सौ तेईस, एक सौ चौवालीस प्लस दो एक सौ छियालीस, तो यहां पर कितना हो जाएगा एक Sixty nine plus two equal to कितना हो जाएगा, वन सेवेंटी वन, एक सौ इकहत्तर, एक सौ इकहत्तर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। है ना बात सही, मजा आया। चलिए खूबसूरत सा सवाल, एक सौ इकहत्तर की एक सौ बहत्तर है, एक सौ बहत्तर ऑप्शन में लिखा है, इसका मतलब क्या हो जाएगा भैया। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन लिखता है एक सौ सत्तर, एक सौ अंठानबे, दो सौ अट्ठाईस, दो सौ छह, एक सौ चौरानवे। बताइए क्या हो जाएगा क्वेश्चन नंबर छह में, कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, जल्दी से बताएंगे अच्छा लगेगा, जल्दी से बताइएगा। एक सौ सत्तर, एक सौ अंठानबे, दो सौ अट्ठाईस, दो सौ छह, एक सौ चौरानबे। एक बार लाइक कर दो भैया और एक बार सभी लोग शेयर कर दो जम के, एक बार सभी लोग लाइक कर देंगे वीडियो को, जल्दी से लाइक कर देंगे। देखिए जो लोग लाइक नहीं किए हैं, बाकी लोग तो लाइक कर दिए, आप लोग समझदार बच्चे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक सौ सत्तर, एक सौ अंठानबे, दो सौ अट्ठाईस, कुछ दिमाग में घंटी बज रही है कि नहीं? हाँ सर बस तो रही है, क्योंकि हमको तो तेरह का स्क्वायर याद है ना, तेरह का स्क्वायर याद है कि नहीं याद है? याद है कि नहीं याद है? तेरह का स्क्वायर याद है सर, हमको और भी स्क्वायर याद है, पता नहीं किसका किसका स्क्वायर याद है, आप पूछ के तो देखो। तेरह का स्क्वायर याद है, चौदह का स्क्वायर याद है, पंद्रह का स्क्वायर याद है, हर स्क्वायर याद है। क्या सर आप स्क्वायर स्क्वायर डेली करते रहते हो, स्क्वायर स्क्वायर डेली करते रहते हो, याद है सब। एक दिन टेस्ट लेकर के देख लो, कोई बात नहीं बंधु, मैं टेस्ट नहीं लूंगा, बस इतना बता दो कि ये कितना हो गया, ये तेरह का स्क्वायर में प्लस एक जोड़ दोगे तो एक सौ सत्तर हो जाएगा। ये चौदह का स्क्वायर एक सौ छियानवे होता है, चौदह के स्क्वायर में प्लस दो कर दोगे तो एक सौ अंठानबे हो जाएगा। ये पंद्रह का स्क्वायर हो जाएगा, पंद्रह के स्क्वायर में प्लस तीन कर दोगे, दो सौ पच्चीस में प्लस तीन कर दोगे तो एक सौ अट्ठाईस हो जाएगा। ये आपका कितना हो गया, सोलह का स्क्वायर, हाँ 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 सोलह का स्क्वायर कितना होता है, दो सौ दो सौ चौसठ का है लिख दिया है भैया, कुछ गड़बड़ कर दिया है ना। पंद्रह तेरह चौदह चौदह पंद्रह सोलह, दो सौ साठ कैसे लिख दिया है भाई, एक सौ छप्पन, एक सौ छप्पन, हाँ ठीक है, एक सौ छप्पन, सोलह का स्क्वायर प्लस चार, एक सौ छप्पन प्लस साठ, यहां पर कितना हो जाएगा सत्रह, सत्रह का स्क्वायर कितना होता है दो सौ, कितना हो जाता है दो सौ आपका होता है दो सौ नवासी, दो सौ नवासी, दो सौ नवासी में पांच जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा दो सौ चौरानबे। तो अट्ठारह का स्क्वायर में, अट्ठारह के स्क्वायर में कितना जोड़ देंगे पांच एक छह, अट्ठारह का स्क्वायर होता है तीन सौ चौबीस, सही मैं लिखा हूं, तीन सौ चौबीस प्लस छह बराबर तीन सौ तीस। क्या ये ऑप्शन है, तीन सौ तीस ऑप्शन है, क्या सही मैंने किया है? एक बार जल्दी से कमेंट करके बताइए क्या मैंने सही किया है। बिल्कुल यही आंसर होगा ना, एक बार जल्दी से बताइए बंधु, यही होगा ना। सबका स्क्वायर बढ़ते क्रम में, देखिए स्क्वायर और बढ़ते क्रम में जोड़, तेरह का स्क्वायर प्लस एक, चौदह का स्क्वायर प्लस दो, पंद्रह का स्क्वायर प्लस तीन, सोलह का स्क्वायर प्लस तीन के बाद चार, पंद्रह का स्क्वायर प्लस चार, ऐसे ऐसे बढ़ता चला गया, सत्रह का स्क्वायर प्लस पांच, सोलह का ओ, उसके बाद अट्ठारह का स्क्वायर प्लस छह। समझ गए बात को। यहां पर देखिए अगला क्वेश्चन, यहां पर अठहत्तर, संतानबे, एक सौ अट्ठारह, एक सौ सैंतालीस, एक सौ छियासठ, सिक्सटी सिक्स। अब फिर से अभी स्क्वायर पे ही बात चल रही है, जब स्क्वायर पे बात चल रही है तो इसको बताइए क्या हो जाएगा।
अठहत्तर, संतानबे, एक सौ अट्ठारह, एक सौ इकतालीस, एक सौ छियासठ। क्या है इसमें, ध्यान से देखिए। अठहत्तर, बस इतना आपको सोचना है कि किसके स्क्वायर के करीब है। आपके दिमाग में आता है कि सर ये स्क्वायर तो आठ का चौसठ होता उससे तो बहुत दूर है, लेकिन नौ का स्क्वायर इक्यासी होता उससे थोड़ा करीब है। तो भैया तो नौ का स्क्वायर जब इक्यासी होता है, इक्यासी में से तीन घटा दोगे भैया तो कितना हो जाएगा, अठहत्तर नहीं हो जाएगा। उसी तरीके से नौ के बाद सौ के स्क्वायर, ओ सॉरी सौ कह रहे हैं, दस के स्क्वायर में से तीन घटा दोगे तो संतानबे हो जाएगा, ग्यारह के स्क्वायर में से तीन घटा दोगे तो एक सौ अट्ठारह हो जाएगा, एक सौ चौवालीस, बारह के स्क्वायर में से तीन घटा दोगे तो एक सौ इकतालीस हो जाएगा। उसी तरीके से तेरह के स्क्वायर एक सौ उनसठ में से तीन घटा दोगे तो एक सौ छियासठ हो जाएगा। उसी तरीके से चौदह का स्क्वायर एक सौ छियानवे, ओ एक सौ कितना होता है, छियानबे होता है, एक सौ छियानबे में से तीन घटा दोगे तो एक सौ तिरानबे हो जाएगा। एक सौ तिरानवे is a correct option, एक सौ तिरानवे is a correct option. सही है ना, समझ में आ रहा है ना? ये तो याद नहीं आ रहा, बगल में पटाखा फूट रहा है, आपको लग रहा है ओ my God ये तो हम पागल हो गए। लेकिन याद रखिए जिस दिन वर्दी मिली ना भाई साहब, उस दिन पटाखा तो हम फोड़ेंगे, ऐसा पटाखा फोड़ेंगे कि मोहल्ले वालों को एहसास होगा कि आजे दिवाली आजे सब कुछ है। बिल्कुल कोई ना, मैं ये मना नहीं कर रहा हूं, त्योहार सेलिब्रेट करिए, बहुत अच्छे से करिए, लेकिन अपने मूल को मत भूलिए, अपन आपका मूल आपके साथ होना चाहिए। चलिए अगला क्वेश्चन, एक सौ बीस, एक सौ बयालीस, एक सौ छियासठ, एक सौ बानबे, दो सौ बीस, बताइए जल्दी जल्दी बताइएगा, आराम से जल्दी से कैसे भी करके बताइए, लेकिन बताइए। एक सौ बीस, एक सौ बयालीस, जल्दी से बताइए। हर तरीके की सीरीज आपको कराऊंगा मैं, जान रहे हैं आपसे लगातार मैं आपके सामने जब भी आ रहा हूं कम से कम हर टॉपिक के सौ क्वेश्चन करा रहा हूं। पासे में अभी आपका छोड़ा हुआ हूं तो उसको फिर से कराऊंगा। हर तरीके के लगभग आपके सामने सौ क्वेश्चन मैं करा रहा हूं, ठीक है ना। पानी वानी पीते रहिए। देखिए यहां पर ग्यारह का स्क्वायर कितना होता है, एक सौ इक्कीस होता है। एक सौ इक्कीस में से एक घटा दोगे तो एक सौ बीस हो जाएगा। बारह का स्क्वायर कितना होता है, एक सौ चौवालीस होता है। एक सौ चौवालीस में से दो घटा दोगे तो एक सौ बयालीस हो जाएगा। तेरह का स्क्वायर कितना होता है, तेरह का स्क्वायर होता है एक सौ उनसठ होता है, एक सौ उनसठ होता है। कितना होता है भैया, एक सौ उनसठ में से तीन घटा दोगे तो एक सौ छियासठ हो जाएगा। चौदह का स्क्वायर कितना होता है, चौदह का स्क्वायर होता है एक सौ छियानवे, एक सौ छियानवे में से चार घटाओगे तो एक सौ बानवे आएगा। उसके बाद क्या हो जाएगा, यहां पर पंद्रह का स्क्वायर में से पांच घटा दिया गया तो आगे सोलह के स्क्वायर में से भी कितना घटा दिया जाएगा, छह घटा दिया जाएगा। ये हो जाएगा दो सौ छप्पन माइनस छह बराबर कितना हो जाएगा, दो सौ पचास। दो सौ पचास is a correct option, two fifty is a correct option. ठीक है, बेहतर, दो सौ पचास क्लियर है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। We are moving a next question on your mobile screen, please tell me what is correct answer. Thirty, forty two, fifty six, seventy and ninety two, please tell me.
जल्दी से बताइए बंधु क्या हो जाएगा आंसर। तीस बयालीस छप्पन बहत्तर नब्बे, तीस बयालीस छप्पन बहत्तर नब्बे, तीस बयालीस छप्पन बहत्तर नब्बे, बताइए। तीस बयालीस छप्पन बहत्तर नब्बे। अगर हम देखें तो हमको इतना समझ में आ रहा है, क्या समझ में आ रहा है भैया? यहां पर देखिए पांच का स्क्वायर बराबर कितना होता है पच्चीस, पच्चीस में अगर हम पांच जोड़ दें तो पच्चीस पांच तीस हो जाएगा। छह के स्क्वायर मतलब संख्या का स्क्वायर प्लस संख्या, संख्या का स्क्वायर प्लस संख्या, छह का स्क्वायर प्लस छह। यहां पर देखिए सात का स्क्वायर प्लस सात, यहां पर देखिए आठ का स्क्वायर प्लस आठ, यहां पर देखिए नौ का स्क्वायर प्लस नौ, अब तो आगे क्या हो जाएगा दस का स्क्वायर प्लस दस, तो सौ प्लस दस बराबर कितना हो जाएगा एक सौ दस हो जाएगा। एक सौ दस आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, one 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 ten हो जाएगा। C is the correct option, C आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। समझ में आ रही है बात? आज ही आपको स्क्वायर भी याद हो जाएगा, आज ही आपको स्क्वायर भी बहुत अच्छे से याद हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन कहता है एक सौ दस, एक सौ बत्तीस, एक सौ छप्पन, एक सौ बयासी, दो सौ दस। फिर से देख करके आपके जहन में, दिमाग में ठुकठुकी तो बजी होगी कि अच्छा ये तो बड़ा आसान क्वेश्चन है सर। बताइए जल्दी से, एक सौ दस, एक सौ बत्तीस, बताइए क्या हो जाएगा। एक सौ दस दिमाग में आता है कि सौ का स्क्वायर, ओ दस का स्क्वायर प्लस दस एक सौ दस हो जाता है, लेकिन ग्यारह के स्क्वायर में अगर बारह जोड़ते हैं तब एक सौ बत्तीस हो जाता है। तब कुछ और सोचते हैं सर, हम कुछ और सोचते हैं, क्या समझ में आएगा। देखिए हम अगर ग्यारह के स्क्वायर में से ग्यारह माइनस कर दें, मतलब एक सौ इक्कीस में से माइनस ग्यारह कर दें तो एक सौ दस हो जाता है। अगर हम बारह के स्क्वायर में से माइनस बारह कर दें, एक सौ चौवालीस में से माइनस बारह कर देते हैं तो एक सौ बत्तीस आ जाता है। अगर हम बारह के बाद तेरह के स्क्वायर में से माइनस तेरह कर दें, चौदह के स्क्वायर में से माइनस चौदह कर दें, पंद्रह के स्क्वायर में से माइनस पंद्रह कर दें, आगे सोलह के स्क्वायर में से माइनस सोलह कर दें, सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन माइनस सोलह, छः में से छः गया जीरो, चार में से एक, पाँच में से एक गया चार और दो, दो सौ चालीस, two forty is the correct option. बिल्कुल सही जवाब दे रहा है, two forty is the correct option. इस तरीके से सीरीज अगर आप पढ़ लेंगे सर ना, तो हम गारंटी के साथ कहते हैं आपको समस्या नहीं होगी बाद में। Two forty is a correct option. चलिए we are moving a next question. यहां पर बताइए दी गई श्रेणी में अलग पद क्या है, अलग ओ सॉरी अगला पद क्या है, सॉरी अगला पद क्या है बताइए, अगला पद क्या हो जाएगा भैया बताएंगे। दी गई श्रृंखला में अगला पद क्या होगा। यहां पर देखिए, अब यहां पर आपकी कौन सी श्रृंखला शुरू हो जाती है, क्यूब वाली।
कौन सी श्रृंखला शुरू हो जाती है भैया? क्यूब की श्रृंखला शुरू हो जाती है। क्यूब मतलब घन, घन का मतलब क्या? एक का क्यूब कितना? एक, दो का क्यूब आठ, तीन का क्यूब तीन का क्यूब सत्ताईस, चार का क्यूब कितना होता है चौसठ, पांच का क्यूब कितना होता है एक सौ पच्चीस, छह का क्यूब कितना होता है दो सौ सोलह, सात का क्यूब कितना होता है थ्री फोर थ्री, आठ का क्यूब कितना होता है पांच सौ बारह, नौ का क्यूब कितना होता है सात सौ उनतीस, दस का क्यूब कितना होता है एक हजार, ग्यारह का क्यूब कितना होता है तेरह इकतीस, बारह का क्यूब कितना होता है सत्रह अट्ठाईस, तेरह का क्यूब कितना होता है इक्कीस इक्कीस सैंतालीस। एक बार चेक कर लीजिएगा, चेक कर लीजिएगा, हमको भी मिस कर रहा है, ठीक है ना। ऐसे आपको क्यूब याद होना चाहिए, क्यूब याद रहेगा तो आप तेजी के साथ कुछ भी कर लेंगे। तो देखिए ये, हाँ बिल्कुल सही बता रहे हैं, दो का क्यूब, ये तीन का क्यूब, ये चार का क्यूब, ये पांच का क्यूब, तो आगे क्या हो जाएगा छह का क्यूब, तो दो सौ सोलह, टू सिक्सटीन, दो सौ सोलह is the correct option, दो सौ सोलह आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। इसको बताइए जल्दी से, बताइए इसमें आंसर क्या आ जाएगा, जल्दी से भैया आप बता देंगे तो अच्छा लग जाएगा। <clears throat> जल्दी से बताइएगा, दी गए श्रेणी में अलग पद क्या है? चौसठ, एक सौ पच्चीस, दो सौ अट्ठारह, अलग पद पूछा गया है, ओ सॉरी अलग पद यहां पर पूछा गया, अलग पद नहीं, यहां पर गलत पद होना चाहिए था, यहां पर अलग पद नहीं, अगला नहीं, गलत होगा, गलत पूछा जाना चाहिए था, रॉन्ग पद, आपसे गलत पद पूछा चाहिए था कि कौन सा गलत होगा, ठीक है ना। बताइए बताइए कौन सा गलत होगा। तुम सही को भी कहते हो गलत, तो मैं सही तो तुम कौन सही, गलत तो मैं कौन गलत। वो सड्डा के थे रख, रॉक स्टार मूवी आई थी ना। हाँ। चलिए यहां पर क्या है भैया, ये है आपका चार का क्यूब, ये है आपका पांच का क्यूब, ये पता नहीं किसका क्यूब है, ये छह का क्यूब में प्लस दो जोड़ा गया, दो सौ सोलह में प्लस दो, ये है आपका सात का क्यूब, ये है आपका आठ का क्यूब। तो कहने का मतलब दो सौ अट्ठारह आपका अलग हो जाएगा। सभी लोगों का सही जवाब है। आसान क्वेश्चन था, लेकिन इसको बताइए, वो जितना आसान था ये इतना ही अच्छा क्वेश्चन है, जो जितना आसान क्वेश्चन था वो ये इतना ही अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर तेरह बताइए, क्वेश्चन नंबर तेरह में क्या हो जाएगा आंसर, बताइए जल्दी से। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? दस उनतीस छियासठ एक सौ सत्ताईस दो सौ अट्ठारह, दस उनतीस छियासठ एक सौ अट्ठाईस दो सौ तेरह। अरे बताइए क्या हो जाएगा इसमें करेक्ट आंसर भैया। यहां पर देखिए, देखेंगे तो समझ में आ जाएगा, जल्दी से बताइएगा।
क्वेश्चन नंबर तेरह में बताएंगे क्या हो जाएगा। आपको दिख रहा होगा कि सर ये दो का इस क्यूब है, दो के क्यूब में प्लस दो किया गया तो आठ, तीन के क्यूब में प्लस तीन किया गया, तीन के क्यूब में कितना, तीन के क्यूब सत्ताईस प्लस दो, प्लस दो ही किया गया, सत्ताईस प्लस दो उनतीस, चार के क्यूब में, चार के क्यूब में प्लस दो कर दिया गया, पांच के क्यूब में, पांच के क्यूब में प्लस दो कर दिया गया, छह के क्यूब में प्लस दो कर दिया गया, तो आगे भी सात के क्यूब में प्लस दो कर दिया जाएगा, कितना three four three, three four three plus two equal to कितना हो जाएगा three four five, three four five is the correct option, three four five आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, थ्री फोर फाइव आपका बिल्कुल सही होगा। I hope बेहतर कर रहे होंगे आप लोग। चलिए इस क्वेश्चन को बताइए इसमें क्या हो जाएगा, इसमें बताइए क्या हो जाएगा। दो सौ सोलह, दो सौ अठारह, तीन सौ छियालीस, पांच सौ सोलह और तीन सौ चौंतीस, बताइएगा, बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा भैया इसमें। दो सौ सोलह क्वेश्चन नंबर चौदह में क्या हो जाएगा, दो सौ सोलह, दो सौ अठारह, दिख रहा होगा कि ये आपकी क्यूब की जो सीरीज है इसमें क्रम क्या है, बढ़ते हुए क्रम में दिख रहा है कि घटते हुए क्रम में दिख रहा है, आपको कुछ ना कुछ तो दिख ही रहा है। तो देखिए दो सौ सोलह है, मतलब क्या है, ये पांच का क्यूब है, पांच का क्यूब है, पांच के क्यूब में से पांच के क्यूब में से अगर हम प्लस वन कर दें तो ये आ जाएगा। ये क्या है, ये छह का क्यूब है, छह के क्यूब में प्लस दो कर दें तो ये आ जाएगा। ये सात का क्यूब है, थ्री फोर थ्री, सात का क्यूब है, सात के क्यूब में प्लस थ्री कर दें तो दो सौ उतना आ जाएगा, थ्री फोर्टी सिक्स आ जाएगा। यहां पर ये एट का क्यूब है, एट क्यूब में अगर हम प्लस फोर कर देते हैं, देखिए पांच सौ बारह होता है, फाइव वन टू होता है, plus two equal to sixteen होता है। यहां पर देखिए सर नाइन का क्यूब हो जाएगा, नाइन के क्यूब में प्लस फाइव कर देंगे तो कितना, seven two one plus five, हाँ चौंतीस कैसे लिखा गया है बंधु, यहां पर पांच सौ सात, यहां पर पांच छह सात आठ नौ, सात सौ उनतीस, यहां पर seven two nine plus five कितना हो गया सेवन थ्री फोर। उसके बाद दस का क्यूब, दस का क्यूब होता है एक हजार, एक हजार में कितना जोड़ दोगे छह, तो एक हजार छह हो जाएगा। One double zero six, one double zero six is a correct option, one double zero six is a correct option, बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा एक सौ छह आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं, we are moving a next question. देखिए यहां पर क्या है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह जल्दी से बताइए, क्वेश्चन नंबर पंद्रह जल्दी से बताएंगे। एक बार सभी लोग वीडियो को लाइक कर देंगे, एक बार जल्दी से सभी लोग लाइक कर दीजिए, शेयर करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि त्योहार का समय है तो शेयर मत करिए, सिर्फ लाइक कर देंगे जल्दी से वीडियो को सभी लोग, जो लोग लाइक लाइक नहीं किए हैं बताइए जल्दी से।
जल्दी से बताइएगा इसमें क्या हो जाएगा। पच्चीस बासठ एक सौ बत्तीस एक सौ इकतालीस क्वेश्चन मार्क, पच्चीस बासठ एक सौ बत्तीस एक सौ इकतालीस क्वेश्चन मार्क। आइए देखते हैं। यहां पर देखिए, अगर हमारे दिमाग में ये बात आती कि ये पांच का स्क्वायर है तो हमारे पास आगे कुछ स्क्वायर नहीं दिख रहा, लेकिन हम अप्रोच क्या लगाएंगे, हम अप्रोच ये लगाएंगे कि ये होगा कितना, ये होगा ये होगा आपका तीन का क्यूब, कितना होगा, ये होगा आपका तीन का क्यूब में से आपका दो घटा आ गया। ये होगा चार का क्यूब, चौसठ में से दो घटा। ये होगा पांच का क्यूब, पांच के क्यूब में से दो घटा। ये होगा आपका छह के क्यूब, छह के क्यूब में से दो घटेगा। आगे सात के क्यूब में से दो घटेगा। सात का cube three four seven, three four three कितना होता है, थ्री फोर थ्री में से दो घटाएंगे तो कितना हो जाएगा आपका थ्री फोर वन, तीन सौ इकतालीस। ओ my God, जल्दी जल्दी में हमने गलती कर दी ना, जल्दी जल्दी में हमने गलती कर दी। तीन चौसठ, यहां पर देखिए पांच पचे पच्चीस, एक सौ पच्चीस, छिचाक छत्तीस, छक्का दो सौ सोलह। यहां पर एक संख्या मिसिंग है, बीस से बीस से एक संख्या मिसिंग है। आगे हमारा आठ वाला चलेगा, छह वाली एक संख्या टाइप नहीं की गई है, आगे चलेगा आठ का क्यूब। आठ के क्यूब में से माइनस दो कर देंगे तो पाँच सौ बारह में से माइनस दो कर देंगे तो कितना हो जाएगा, पाँच सौ दस, फाइव टेन हो जाएगा, पाँच सौ दस करेक्ट हो जाएगा। बीच वाली संख्या छह वाली लिखी नहीं गई है इसलिए थोड़ा सा मिस्टेक था, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, गलतियां गलतियां होती रहती हैं चीजों में, ठीक है ना। चलिए छह वाला दो सौ चौदह नहीं लिखना चाहिए था, दो सौ चौदह यहां पर बीच में होना चाहिए था, लेकिन वो लिखा नहीं है, ठीक है ना। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर, ज्यादा क्वेश्चन नहीं कराऊंगा, परेशान ना होइए, पच्चीस क्वेश्चन कर लीजिए, बीस पच्चीस क्वेश्चन बस। चलिए यहां पर देखते हैं, यहां पर तीन सौ बयालीस, पांच सौ दस, दो सौ छब्बीस, दो सौ छियानवे, तेरह, छब्बीस। यहां पर देखिए क्या हो जाएगा, यहां पर क्या हो जाएगा, तीन सौ बयालीस। जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर सोलह में क्या आंसर हो जाएगा। तीन सौ बयालीस आपको देख करके समझ में आना चाहिए कि सर यहां पर ये हो रहा है, तीन सौ बयालीस का मतलब क्या हो गया, तीन सौ बयालीस किसके करीब होता है, तीन सौ तैंतालीस के करीब होता है ना। तीन सौ तैंतालीस आपको देख के क्या समझ में आ रहा है कि ये सर सात का क्यूब है, इतना तो समझ में आ रहा है ना कि ये सात का क्यूब है। <clears throat> जब इतना समझ में आ रहा है कि सात का क्यूब है तब अप्रोच तो आप लगा ही सकते हो, तब अप्रोच तो आप लगा ही सकते हो। तो देखिए ये हो गया आपका सात का क्यूब माइनस एक, three four three minus one equal to three four two. ये हो गया आठ का क्यूब, आठ के क्यूब में से दो गया है। यहां पर ये हो गया आपका नौ का क्यूब, नौ के क्यूब में से तीन गया है। ये आपका हो गया दस का क्यूब, दस के क्यूब में से आपका चार गया है। ये आपका हो गया ग्यारह का क्यूब, ग्यारह के क्यूब में से पांच गया है। ग्यारह का क्यूब तेरह इकतीस होता है, तेरह इकतीस में से पांच घटाएंगे तो कितना हो जाएगा, तेरह इकतीस में से पांच घटाएंगे तो हो जाएगा तेरह छब्बीस हो जाएगा।
और उसी तरीके से सत बारह का क्यूब कितना होता है आपका, बारह का क्यूब होता है सत्रह अट्ठाईस, सत्रह अट्ठाईस में से कितना घटा देंगे, छह घटा देंगे तो कितना हो जाएगा, सत्रह बाईस हो जाएगा, seventeen twenty two, seventeen so twenty two, सत्रह बाईस is the correct option, सत्रह बाईस आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, है बराबर, सही है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े, थक तो नहीं रहे ना? चलिए पच्चीस क्वेश्चन तक तो साथ देंगे ना, हाँ पच्चीस क्वेश्चन तो कम से कम साथ में किया ही जाएगा ना। चलिए थोड़ा क्लास छोटी ही रखेंगे। चलिए इस क्वेश्चन में बताइए, इस क्वेश्चन में अगला पद क्या हो जाएगा, दो दस तीस अड़सठ एक सौ तीस, दो दस तीस अड़सठ एक सौ तीस, दो दस तीस अड़सठ एक सौ तीस, दो दस दस, ओ माई गॉड, आठ का स्क्वायर प्लस दो, सात तीन का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर प्लस तीन, चार का स्क्वायर प्लस चार। वाओ, ध्यान से देखिए यहां पर क्या है, एक का क्यूब प्लस एक, ये कितना है, दो का क्यूब प्लस दो, ये कितना है, ये है आपका तीन का क्यूब प्लस तीन, ये कितना है, चार का क्यूब प्लस चार, ये कितना है आपका पांच का क्यूब प्लस पांच, आगे छह का क्यूब प्लस छह, छह चार छत्तीस छक्का दो सौ सोलह प्लस छह, छह छह बारह दो सौ, ट्रिपल टू हो जाएगा। Triple two is the correct option, triple two हो जाएगा। सत्रह में ट्रिपल टू, सत्रह में कितना हो जाएगा भैया, ट्रिपल टू हो जाएगा। बहुत बढ़िया। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। कहना कि कौन कहता है आसमां में सुराख नहीं कर सकते प्यारे, क्या कहें कि कौन कहता है आसमां में सुराख नहीं कर सकते, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो जरा। क्या बात है। अब इस लाइन को आप देखिए, यहां पर इस क्वेश्चन को बताइएगा, जीरो छह चौबीस चौसठ एक सौ बीस, जीरो छह, हर तरीके से इतना क्वेश्चन सीरीज पे कर देंगे ना कि एज पॉसिबल उससे ज्यादा अप्रोच हो ही नहीं सकता सर, हर तरीके के क्वेश्चन का अप्रोच लगाएंगे। इसके बाद जब हम क्वेश्चन पे आएंगे तब आप देखेंगे कि कितना आसानी से चीजें हो रही हैं, कितने आसानी से क्वेश्चन हो रहा है। अभी आप एक के इसको एक के क्यूब में एक जोड़े थे तो क्या हो गया था, दो हो गया था। अगर वही अप्रोच यहां लगा लें, एक के क्यूब में से एक घटा दे तो जीरो, दो के क्यूब में से दो घटा दे तो चार, तीन के क्यूब में से तीन घटा दे तो चौबीस, चार के क्यूब में से चार घटा दे तो साठ, पांच के क्यूब में से पांच के क्यूब में से पांच घटा दे, पांच के क्यूब में से चार के क्यूब में से चार घटा दें, पांच के क्यूब में से पांच घटा दें, छह के क्यूब में से छह घटा दें, दो सौ सोलह माइनस छह बराबर कितना हो जाएगा, दो सौ दस। दो सौ दस याद कर लेना। इस तरीके से सीरीज डायरेक्ट आपके एग्जाम में बनती है, इस तरीके से सीरीज डायरेक्ट बनती है आपके यहाँ पेपर में। पांच छह दस उन्नीस पैंतीस, पांच छह दस उन्नीस पैंतीस, बताइए पांच छह दस उन्नीस पैंतीस, नाइनटीन क्वेश्चन बताएं जल्दी से, नाइनटीन है ना, बताइए।
बताइए। अब यहां पर तो कुछ स्क्वायर दिख नहीं रहा है सर, क्या किया जाए अब? अब तो यहां पे कुछ स्क्वायर नहीं दिख रहा है, स्क्वायर का खेला खत्म। नहीं, सोच का सोचिए क्या किया गया है, बस सोचने का फेर है, चीजें समझ में आ जाएंगी। देखिए यहां पर अगर हम देखते हैं तो यहां पर प्लस वन का गैप है, यहां पर प्लस फोर का गैप है, यहां पर प्लस नाइन का गैप है, यहां पर प्लस सिक्सटीन का गैप है, तो अगले में कितने का हो जाएगा? यहां पर दो एक का गैप, यहां पर दो का स्क्वायर, यहां पर तीन का स्क्वायर, ये चार का स्क्वायर, तो आगे यहां पर पांच का स्क्वायर मतलब पच्चीस का गैप हो जाएगा, और पच्चीस का गैप का मतलब कितना हो जाता है, साठ, सिक्सटी हो जाएगा। तो sixty is a correct option, sixty आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, सिक्सटी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number twenty, question number twenty में बताइए कौन सा पद गलत है। क्वेश्चन नंबर बीस में बताइए कि कौन सा पद गलत है, जल्दी से बताइए इसमें कौन सी संख्या ऐसी है जो गलत है। सात, नौ, सत्रह, बयालीस, इक्यानवे, उसके बाद एक सौ बहत्तर। बताइए कौन सी संख्या इसमें से गलत है, बताइए सभी लोग बहुत बेहतर तरीके से, बहुत ज्यादा नहीं, बस कुछ देर और रुक जाइए, हम लोग बस पच्चीस क्वेश्चन निपटा लेते हैं, पांच क्वेश्चन और, जिससे ये हो जाए कि कम से कम कुछ काम कर लिया गया, ठीक है ना। चलिए यहां पर देखिए, यहां पर अगर हम देखते हैं सर तो यहां पर कितने का अंतर दिख रहा है आपको? यहां पर सात, मतलब सात तीन दस, चार का अंतर इधर हो गया, चार हो गया अंतर इधर, सत्रह, चार, यहां पर देखिए तीन इधर जुड़ा, सत्रह पांच, सॉरी पांच का अंतर, पांच सत्रह तीन पांच, और उसके बाद बीस पच्चीस, कितने का अंतर है भैया यहां पर? यहां पर पच्चीस का अंतर है। यहां पर कितने का अंतर है? यहां पर बयालीस, बयालीस आठ एक नौ, बयालीस आठ एक नौ, कितना अंतर दिख रहा है? बयालीस आठ एक नौ, हम्म पच्चीस, बयालीस आठ एक नौ उनचास, बयालीस उनचास का गैप दिख रहा है। यहां पर कितने का गैप दिख रहा है भैया? उनचास, फोर्टी नाइन का गैप दिख रहा है। और यहां पर इक्यानबे इक्यासी, इक्यासी का गैप दिख रहा है। तो क्या समझ में आ रहा है भैया, ये कितना है? ये पांच का स्क्वायर है, ये सात का स्क्वायर है, ये आठ का स्क्वायर, ये सॉरी नौ का स्क्वायर है, ये नौ का स्क्वायर है। तो यहां पर क्या होना चाहिए था? यहां पर गैप किसने का? तीन के स्क्वायर का गैप होना चाहिए था, तीन के स्क्वायर का गैप होना चाहिए था। और यहां पर कितने का है? एक के स्क्वायर का गैप होना चाहिए था। अगर हम देखें एक के स्क्वायर का गैप तो कितना हो जाना चाहिए? आठ हो जाना चाहिए। आठ नौ सत्रह, तो नौ आपका गलत हो जाएगा, आठ होना चाहिए था यहाँ पे, मतलब सात आठ सत्रह होना चाहिए था, यहाँ पर आठ होना चाहिए था, ये बिल्कुल सही आठ होना चाहिए। आपको समझ में आ रही है बात? एक सौ सैंतालीस, एक सौ तिरपन, एक सौ उनसठ, एक सौ पैंसठ, बताइए इसमें क्या हो जाएगा? बताइए इसमें क्या हो जाएगा? एक सौ सैंतालीस, एक सौ तिरपन, एक सौ उनसठ, एक सौ पैंसठ, क्या हो जाएगा इसमें? बताइए जल्दी से, जल्दी से बताइए इसमें क्या हो जाएगा, बताएं क्या हो जाएगा भैया?
बताइए जल्दी से क्या हो जाएगा। चलिए आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, क्वेश्चन नंबर इक्कीस हम देखते हैं। इक्कीस में क्या है आपका, ध्यान से देखिए कितने का गैप है, आराम से देखेंगे तो हमको समझ में आ जाएगा। यहां से यहां तक का प्लस छह का अंतर है, यहां भी प्लस छह का, देखिए सिंपल अंतर आने लगा, प्लस छह का अंतर है तो आगे भी प्लस छह का अंतर हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा छह पांच ग्यारह का एक हासिल आया एक, और यहां पर सात एक ये, और ये कितना हो जाएगा एक सौ इकहत्तर, वन सेवेंटी वन हो जाएगा। One seventy one is the correct option, एक सौ इकहत्तर आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। One seventy one is the correct option. अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बाईस, क्वेश्चन नंबर बाईस की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बाईस में ध्यान से देखिए क्या हो जाएगा। पहला क्या था, वो नियत बढ़ाव, मतलब क्या है, कांस्टेंट एडिशन था, नियत जोड़ था, नियत जोड़ था। आगे यहां पर देखिए क्वेश्चन नंबर बाईस, इसमें क्या किया गया है, यहां पर अगर आप देखोगे तो प्लस तीन किया गया है, यहां पर प्लस पांच किया गया है, यहां पर प्लस सात किया गया है, यहां पर प्लस नौ किया गया है, और यहां पर कितना प्लस ग्यारह किया गया है। ग्यारह नहीं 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 नहीं, ये नहीं चल रहा है। यहां पर तीन, यहां पांच, यहां पांच पांच सात, सात यहां पर कितना किया गया, सात के बाद देखिए यहां पर ग्यारह का जोड़ा गया है। कितना जोड़ा गया यहां पर, सात के बाद ग्यारह जोड़ा गया है, यहां पर ग्यारह जोड़ा गया है। इसके बाद यहां पर कितना जोड़ा गया है, ग्यारह के बाद हाँ दस, ग्यारह ही तो जोड़ा गया है, एक एक, और आगे क्या जोड़ा गया है भैया, यहां पर तैंतीस, यहां पर तेरह भी नहीं जोड़ा गया है। हाँ कुछ गड़बड़ है क्या? ये तो नौ जो उतना कितना जोड़ा दिख रहा है, नौ जुड़ा दिख रहा है। क्वेश्चन नंबर बाईस में देखिए क्या अंतर, क्या लगा रहा है, बताइए इसमें क्या अलग आ रहा है, बहुत तेजी के साथ बताइएगा। यहां पर ग्यारह का अंतर, तो यहां पर तेरह का अंतर होना चाहिए था, इकतीस, कुछ गड़बड़ हो गया है ना, यहां पर सीरीज में कुछ छेड़छाड़ हुई है। देखिए यहां पर कितना होना चाहिए था, यहां पर इकतीस होना चाहिए था, इकतीस होना चाहिए था, तब सही हो जाएगा। देखिए प्लस तीन, यहां पर प्लस पांच, यहां पर प्लस सात, यहां पर प्लस नौ, और यहां पर प्लस ग्यारह, और यहां पर क्या हो जाता प्लस तेरह, तेरह हो जाएगा तो बयालीस बयालीस तेरह कितना हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा पचपन। बयालीस तेरह कितना हो जाएगा भैया, पचपन। B is a correct option, B आपका करेक्ट ऑप्शन। बस दो तीन क्वेश्चन और, दो क्वेश्चन और देख लीजिए बस, उसके बाद मैं ओवर करता हूं। एक सौ तेईस में देखिए क्या हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर तेईस में ध्यान से देखिए, बहुत आसान क्वेश्चन है, एकदम आराम से देखिए। यहां पर देखिए इन दोनों के बीच में माइनस पांच का अंतर, यहां भी माइनस पांच का अंतर, यहां भी माइनस पांच का अंतर, यहां भी माइनस पांच का अंतर, आगे भी माइनस पांच का अंतर होगा तो चौरानवे हो जाएगा। चौरानवे is a correct answer, चौरानवे आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, चौरानवे आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। <coughs> समझ में आई बात? आसान है ना, हर तरीके से क्वेश्चन करा रहे हैं ना। चलिए बस लास्ट सेकंड लास्ट क्वेश्चन आपके पास देखिए, पंद्रह चौदह बारह नौ पांच जीरो। अब भैया जीरो से क्या पीछे जाओगे, जीरो से क्या पीछे जाओगे? चलिए देखते हैं जीरो से क्या पीछे जाता है, जल्दी से बताइए। एकदम साफ नजर में आ रहा है कि ना, minus one minus two minus three minus four minus five और ये माइनस सिक्स। माइनस सिक्स का मतलब माइनस छह हो जाएगा, माइनस छह is a correct option, minus छह आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। अगला क्वेश्चन नंबर पच्चीस आपके सामने है। पच्चीस देखिए यहां पर क्या हो जाएगा, दो छह अट्ठारह चौवन क्वेश्चन मार्क, दो छह अट्ठारह चौवन क्वेश्चन मार्क। जल्दी से बताइए, ये आपका है लास्ट क्वेश्चन। इसके आगे पच्चीस के आगे हम शुरू करेंगे। मे बी कल आपके दिवाली के दिन हो सकता है मैं दस बजे आपसे ना मिलूं, क्योंकि उस समय आप पटाखे छुड़ा रहे होंगे तो उस समय आने कोई मतलब नहीं है। लेकिन हाँ, पांच तारीख को मतलब परसों हम जरूर आपसे कंफर्म मिलेंगे। तो एडवांस में सभी लोगों को हैप्पी दीपावली। सभी लोग संभाल के प्यार से खेलिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए घर वालों के साथ, अपने बड़ों बुजुर्गों के साथ, छोटों के साथ अच्छे से व्यवहार करिए, यही सबसे बड़ी सीख होती है। बाकी देखिए यहां पर इनसे गुणा करेंगे, तीन दूनी छह, छह त्रिक अट्ठारह, और उसके बाद देखिए छह, और यहां पर अट्ठारह त्रिक चौवन, और चौवन को जब तीन से गुणा करेंगे तो चौवन, fifty four multiplied by three, fifty four multiplied by three कितना हो जाएगा, चार तीन बारह, पांच तीन पंद्रह, एक सोलह, एक सौ बासठ, one sixty two is a correct option, one sixty two is a correct option. Question number पच्चीस तक मैंने आपको करा दिया है। I hope आप लोग पच्चीसों सही किए होंगे और बेहतर तरीके से चीजों को समझे होंगे, बेहतर तरीके से चीजों को समझे होंगे। आपसे कल नहीं मुलाकात होगी तो परसों हंड्रेड परसेंट होगी, क्योंकि ऐसा समय है, इस समय आप सेलिब्रेट करते रहेंगे कल, तो मे बी कल आपसे मुलाकात नहीं होगी, लेकिन परसों हंड्रेड परसेंट श्योर मुलाकात होगी। Thank you, have a safe Deepawali. सभी लोगों को, सभी बड़े बुजुर्गों को, सभी आपके आपके माँ बाप को, सभी लोगों को मेरी तरफ से दिवाली की ढेर सारी शुभकामनाएं। शुक्रिया, thank you, धन्यवाद, बाय बाय।